बोडला में ओडिसा मलकान गिरी से गांजा ले जा रहे MP के चार अंतराजिय गिरों के गांजा तस्करों को बोडला पुलिस ने गिरिफतार किया है 12 दिन में एक कुइंटल 43 किलो गांजा आरोपियों से जब्त की गई है गुरुआर को ठाने के सामने रूटीन चेकिंग के दारान बुलेरों वाहन को रुखवा कर जाच की गई जाच के दारान चारो आरोपी हरकत में आ गए और भागने की कोशिश की संदे के अधार पर वाहन को अपने कबजे में लेकर पुलिस के जवानों ने गहन जाज परताल किया आरोपियों ने बड़ी चालाकी से वाहन द्वारा वाहन के च्छत को मोडिफाई करा कर नीचे गांजे की पैकेट छुपा कर रखे थे जिसे दतकाल अपने कबजे में लेकर आरोपियों को गिरिफतार किया गया गांजा जैसे मादक पदार्थों के अंतराजिय गिरों से बोडला पुलिस ने इससे पहले 8 मार्च को 82 किलो गांजा सुमो विष्टा के दरवाजे से जब्त किया था वही गुरुआर को बलेरों के छट से 61 किलो गांजा पकड़ा गया है इस तरह 12 दिन के भीतर एक क्विंटल 40 किलो गांजा जब्त किया गया है जो बोडला पुलिस के लिए बड़ी सफलता है वही धानप्रभारी संतराम सोनी ने बताया कि नेशनल हाइवे वह ग्रामिड मार्गो में बोडला पुलिस त्वारा लगातार सर्चिंग की जाती है जिसके चलते अवैशराब वह गांजे के तसकरों को पकड़ने में सफलता हासिल हो रही है जंदर डैम्स निउस के लिए कवरधा से जीवन साहु की रिपोर्ट